दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपको पता होगा कि पिछले कई हफ्तों से भारत और चीन के बीच में जिस तरह से कन्फ्रंटेशन देखने को मिला है, यहाँ पर भारत सरकार के द्वारा यही कोशिश की जा रही है कि जो हमारी मिलिट्री कैपेबिलिटी है चाइना के अगेंस्ट, उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर किया जा सके। और आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, एलएसी जिसको आप बोलते हो, इसके सबसे नज़दीक अगर कोई एयर स्टेशन है, एयर बेस है, वो है आपका Leh का। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि Leh के अंदर हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा हो। लेकिन अभी तक क्या था कि Leh के एयर बेस से हम रात को जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं उसको ऑपरेट नहीं कर सकते थे। लेकिन इसकी भी कैपेबिलिटी यहाँ पर फाइनली Indian Air Force ने पा ली है। अब रात को भी Leh से यहाँ पर फाइटर एयरक्राफ्ट ऑपरेट किए जा सकेंगे। ठीक है, तो इसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में और भी बहुत कुछ जानने को है आज इस वीडियो में, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो न्यूज़ है मैंने लिया है द प्रिंट से। यहाँ पर इसकी हेडलाइन आप देख सकते हो, Indian air force gets night flying capability at Leh. तो इन सारे सारी चीज़ों को अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि हमारे देश के अंदर जो Indian Air Force है उसने यहाँ पर किस तरह से रीजन को बांटा हुआ है ताकि जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं उसको अच्छे से ऑपरेट किया जा सके। तो टोटल यहाँ पर जो सेवन एयर कमांड्स हैं इसके थ्रू बांटा गया है। आप देख सकते हो सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पर कोई भी आपको नॉर्दर्न कमांड करके नहीं दिखेगा, तो ध्यान रखिएगा आप अपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नॉर्दर्न कमांड करके कुछ भी नहीं है। सबसे पहला ये आपका आता है वेस्टर्न कमांड। वेस्टर्न कमांड के अंदर जो मैं ये आपको मार्क कर रहा हूँ ये सारे एरियाज आते हैं, मतलब इसके अंदर जितने भी एयरबेस होंगे, एयर स्टेशन होंगे, वो सारे आपके western air command के अंदर आएंगे। फिर आता है आपका central air command जो कि ये पूरा एरिया कवर करता है central air command का। फिर आता है आप देख सकते हो साउथ western air command जो कि ये वाला पूरा एरिया आपका कवर करता है, और नीचे ये है आपका साउथर्न कमांड, ठीक है। और उसके बाद ये वाला eastern air command है जिसका हेडक्वार्टर आपको शिलोंग में दिखेगा। इसके हेडक्वार्टर भी आप देख सकते हो, ये वाला न्यू दिल्ली में है, प्रयागराज जो इलाहाबाद था, उसके बाद गांधीनगर में आपको वेस्टर्न वाला मिलेगा। फिर है आपका यहाँ पर साउथर्न कमांड वाला तिरुवनंतपुरम में। और इसके अलावा दो फंक्शनल कमांड हैं। बेसिकली फंक्शनल कमांड का मतलब होता है कि एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए ये बनाए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ना, नागपुर के अंदर ये कमांड है जो कि मेंटेनेंस करता है हर एक चीज़ का। फिर है आपका बेंगलुरु में, दैट इज ट्रेनिंग कमांड. तो टोटल ये मिलाकर आपका सेवन एयर कमांड्स हैं और इसके अंदर करीब 60 से भी ज़्यादा एयर स्टेशन आपके आते हैं। और ये हर एक जो एयर कमांड है इसको कमांड किया जाता है by air officer commanding in chief. तो मैं जो आपका ध्यान है वो यहाँ पर लाना चाहता हूँ। ये जो आपका western air command है यहाँ पर आता है आपका एक Leh का एयरबेस। तो आप देख सकते हो कि western air command में कितने सारे एयरबेस आते हैं, इसके नाम आप देख सकते हो, जिसमें से एक नाम है आपका Leh का। तो यहाँ पर आपने रिसेंटली जो कॉन्टेक्स्ट है वो समझ लीजिए कि भारत और चाइना के बीच में जो कन्फ्रंटेशन हो रहा था, इसको देखते हुए यहाँ पर रिसेंटली कई सारे डिसएंगेजमेंट भी हमें देखने को मिले हैं। भारत और चाइना दोनों के बीच में कई सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं। रिसेंटली ऐसी भी न्यूज़ आई है कि पैंगोंग जो लेक है वहाँ से भी जो चाइनीज़ ट्रूप्स आए थे उनको वापस भेजा जा रहा है। तो इन सारे न्यूज़ के बीच में यहाँ पर अगर ये खबर आती है कि हमारी Indian Air Force ने एक्वायर कर लिया है कैपेबिलिटी, ताकि रात को भी हमारा जो Leh का एयरबेस है वहाँ से हम अपने जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं, स्पेशली आपको पता होगा जो मिग 29 है, इसको हम ऑपरेट कर सकते हैं, तो एक बहुत बड़ा गेम चेंजर हो सकता है, ऐसा सोर्सेज के द्वारा बोला जा रहा है Indian Air Force के। यहाँ पर बोला, बोला यह भी गया कि जो पूरा चाइना के साथ ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, तो वहां पर अगर शॉर्ट नोटिस में अगर अचानक से हमें एयरफोर्स की जरूरत पड़ गई तो आराम से हम Leh के एयरबेस से यहां पर भेज सकते हैं। और क्योंकि ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ इसलिए भी हो जाता है, आपने रिसेंटली न्यूज़ देखा होगा कि मिग 29 को भी अपग्रेड करने का यहाँ पर सरकार ने निर्णय लिया है, और इसकी वजह से यहाँ पर जो एयरक्राफ्ट जो हमारे पायलट्स हैं उसको ऑपरेट करते हैं एयरक्राफ्ट को, उनकी भी काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव ट्रेनिंग की जा रही है। और आपको पता होना चाहिए कि नाइट में ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर और भी ज़्यादा ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है। सिर्फ नाइट नहीं, यहाँ पर जो हिमालयन रीजन्स होते हैं, जो माउंटेनियस रीजन्स होते हैं, जिसके बारे में मैं आपसे इस वीडियो में आगे चर्चा करूंगा। लेकिन इसके पहले हम थोड़ा सा Leh का जो एयरपोर्ट है उसके बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं। इसको यहाँ पर बोला जाता है कुशोक बकुला एयरपोर्ट। और ध्यान रखिएगा इसके बारे में, ये एक तरह का डुअल एयरपोर्ट है। डुअल का मतलब है कि ऑब्वियस सी बात है ये एक मिलिट्री एयरबेस तो है ही है Leh का, लेकिन यहाँ पर कमर्शियल एयरक्राफ्ट भी जाया करते हैं। अगर आप Leh घूमने जाओगे तो आप फ्लाइट्स के थ्रू भी जा सकते हो। और ये twenty third highest commercial airport है पूरे विश्व के अंदर, जिसकी हाइट आप देख सकते हो मीन सी लेवल से करीब टेन थाउजेंड फीट से भी ज़्यादा है। और यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप कभी भी जाओगे ना Leh, तो आप या तो जा रहे हो या फिर आ रहे हो, आप मॉर्निंग में ही लैंड या टेक ऑफ कर सकते हो Leh के एयरबेस से, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि आफ्टरनून में जो माउंटेन के विंड्स चलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं, जिसकी वजह से जो फ्लाइट्स हैं वो सिर्फ मॉर्निंग मॉर्निंग में ही टेक ऑफ और लैंड कर सकती हैं। इनफैक्ट मैं बता दूं, मैं भी वहां पर गया था और एक बहुत ही ब्यूटीफुल सीन आता है। मतलब आप एयरपोर्ट पर उतरोगे तो जो फ्लाइट है वो इस तरह से आपकी टर्न लेती है कि मतलब अमेजिंग पूरा सीन होता है। इनफैक्ट अगर आप दिल्ली से जा रहे हो श्रीनगर की तरफ, सॉरी Leh की तरफ, तो आप लेफ्ट साइड बैठिएगा एयरक्राफ्ट के। मैं बता दूं ये मेरे ही द्वारा पिक्चर क्लिक किया गया था, आपको ये पूरे रेंजेस देखने को मिलेंगे। आपने सुना होगा ladakh, जास्कर रेंज, ये सारे रेंजेस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ जमी होती है और बहुत ही ब्यूटीफुल सीन होता है। तो अब हम दोस्तों यहाँ पर वापस से टॉपिक पर आते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो Leh के एयरपोर्ट से अब हम रात को ऑपरेट कर पाएंगे, तो इसका मतलब क्या अभी तक रात को कोई ऑपरेशन नहीं चल रहा था पूरे बॉर्डर रीजन पर? जी नहीं, ऐसा नहीं है, रात को भी ऑपरेशन चल रहे थे। जैसे कि सुखोई सू थर्टी हो गया आपका, इनके द्वारा Leh और ladakh रीजन में पूरा यहाँ पर ऑपरेशन किया जा रहा था। लेकिन दिक्कत क्या थी कि ये Leh से नहीं आते थे, ये जितने भी फाइटर एयरक्राफ्ट हैं वो दूसरे बेसेस से आया करते थे। मैं आपको बता देता हूँ, ये आप देखिए मैप पे, ये है आपका Leh का एयरबेस। लेकिन इसके अलावा जो बाकी के एयरबेस हैं जैसे उधमपुर हो गया, पठानकोट, इस तरह के जो एयरबेस है वहां से आया करते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस हो जाता था, तो प्रॉब्लम देखने को मिलती थी। तो यहाँ पर अब क्योंकि Leh से ही अगर सारी चीज़ें अब ऑपरेट होंगी तो काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगा इस पूरे रीजन को कवर करने में। अब ये जो कैपेबिलिटी हमने हासिल किया है इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि आजकल अगर आप देखिए मॉडर्न वॉरफेयर में यहाँ पर ज़्यादातर जो ऑपरेशंस कैरी आउट किए जाते हैं एयरक्राफ्ट के द्वारा वो आपको रात में ही देखने को मिलेगा। इनफैक्ट आपको याद होगा जो बालाकोट का भी स्ट्राइक किया था हमने, वो भी हमने रात को किया था। तो यहाँ पर ये दो रीज़न की वजह से ये रात को ही ऑपरेट किया जाता है। एक रीज़न ये है कि यहाँ पर जो एनिमी है वो रात को थोड़ा सा लेस अलर्ट होता है, ठीक है, तो उसकी वजह से। और दूसरा यहाँ पर यह है कि जो विजुअल डिटेक्शन है उसके कम चांसेस होते हैं एयरक्राफ्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए। मैं आपको बता दूं कि एयरक्राफ्ट को देखने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए दो तरीका होता है। एक है विजुअल, डायरेक्टली आप आई से देखते हो, दूसरा है आपका रडार। तो रडार तो ऑपरेट करता ही रहेगा, लेकिन अगर आप रात को एयरक्राफ्ट भेजेंगे तो यहाँ पर जो विजुअल डिटेक्शन है वो उसको कैंसिल कर देता है, जिसकी वजह से ज़्यादातर जो ऑपरेशंस हैं वो आपके रात को ही कंडक्ट किए जाते हैं। और क्या एडवांटेज है मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि अगर हम रात को ऑपरेट करने लगेंगे Leh के एयरक्राफ्ट से तो हमें चाइनीज़ के जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनसे ज़्यादा कैपेबिलिटी मिल जाएगी। ये ऐसे है क्योंकि आप देखिए जो चाइना के एयर बेसेस हैं वहाँ पर रीजन के आसपास, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये हायर एल्टीट्यूड पे हैं Leh के मुकाबले। Leh का मैंने आपको बताया ये टेन थाउजेंड फीट से ज़्यादा के हैं, तो यहाँ पर उसके मुकाबले अगर चाइनीज़ के एयरबेस आप देखोगे तो वो और भी ज़्यादा हाइट पे हैं, जिसकी वजह से उनके पास जो कैपेबिलिटी होती है कैरी करने की, लोड कैरी करने की, वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से अगेन भारत को जो है स्ट्रैटेजिक एडवांटेज मिलता है यहाँ पर। इनफैक्ट यहाँ पर मैं आपको 2013 में पॉलिसी ब्रीफ यहाँ पर लिखा गया था by air marshal V K Bhatia. उन्होंने ये पर्टिकुलर ब्रीफ लिखा था जिसका नाम है air power across the Himalayas, a military appreciation of Indian and Chinese air forces. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसमें बताया गया उनके द्वारा कि जो चाइना के द्वारा वेल स्टैब्लिश्ड बेसेस हैं, मैं आपको बता दूं कि चाइना का जो बेसेस है वो आपको इसके करीब नहीं मिलेगा। ये जो बॉर्डर एरियाज हैं, जो एलएसी के एरियाज हैं, आपको पता है ये आपका एलएसी यहाँ पर आता है। तो जो चाइना के वेल स्टैब्लिश्ड एयर एयर जो एयर बेसेस हैं वो खोतन हो गया, कशगर हो गया, गोलमुंड हो गया, इस तरह के जो आपको एरियाज हैं ये थोड़े से दूर आपको देखने को मिलेंगे, इस साइड देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर चाइनीज़ यहाँ से ऑपरेट करते हैं तो उनके पास काफ़ी कम फ्यूल बचता है, जिसकी वजह से उनको मिड एयर रिफ्यूलिंग करनी पड़ती है। तो यहाँ पर अपने लोड भी वो कम कैरी कर पाएंगे। तो जिसकी वजह से अगर हमारा ऑपरेशन यहीं से होने लगेगा तो हमारे पास ज़्यादा कंपैरेटिव एडवांटेज आ जाएगा चाइना से। लेकिन मैं आपको बता दूं, ऐसा नहीं है कि चाइना इसके बारे में सोच नहीं रहा है। ऑब्वियस सी बात है, चाइना को भी तो पता होगा कि यहाँ पर इंडिया की जो कैपेबिलिटी है वो बढ़ते जा रही है Leh एयर एयरबेस के आसपास। तो चाइना ने भी रिसेंटली ऐसा न्यूज़ आया था कि उसने पेंगोंग सो जो लेक है आपका, मैं बता दूं ये रहा आपका पेंगोंग सो लेक, इससे करीब 200 किलोमीटर किलोमीटर दूर यहाँ पर ये वाला जो एयरबेस है जिसका नाम है एनगरी गुंसा एयरबेस, ठीक है, तो यहाँ से ये कंस्ट्रक्शन करना स्टार्ट कर दिया है उसने। अब ये कितना कंस्ट्रक्शन हुआ है, क्या ये ऑपरेट हो गया, इसके बारे में ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन ये भी एक तरह का ड्यूअल एयरपोर्ट है, एयरबेस है, जहां पर कमर्शियल और जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स हैं दोनों यहां से ऑपरेट करेंगे। और इसका जो एल्टीट्यूड है ये देख के देखिए आप, बहुत ज़्यादा है, 14,000 फीट। मैंने आपको बताया था Leh का जो एल्टीट्यूड है ये आपका 10,000 फीट के ही आसपास है। तो अगेन यहाँ पर हमारे पास कंपैरेटिवली चाइना के मुकाबले ज़्यादा एडवांटेज है। अब लास्ट में जाने से पहले मैं आपके साथ ये भी डिस्कस कर लेता हूं कि नाइट को जब एयरक्राफ्ट फ्लाई किए जाते हैं माउंटेनियस रीजन में, ये इतना ज़्यादा टफ क्यों हो जाता है। स्पेशली यहाँ पर आपको पता होगा जो एल्टीट्यूड है वो काफ़ी ज़्यादा ऊंचे होते हैं, जो रेरिफाइड एयर है वो काफ़ी ज़्यादा लिमिट कर देता है। रेरिफाइड एयर का मतलब ये हुआ कि जो एयर है वो काफ़ी थिन होता है, पतला होता है, जिसकी वजह से एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करना पायलट्स के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इनफैक्ट अगर रात को यहाँ पर माउंटेनियस रीजन में ऑपरेट किए जाते हैं एयरक्राफ्ट को, तो जो डेप्थ परसेप्शन है, डेप्थ परसेप्शन का मतलब हो गया कि एयरक्राफ्ट से जो लैंड की यहाँ पर ऊंचाई है वो कितना ज़्यादा है, तो इसको भी प्रिडिक्ट करना रात के बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। इवन जो इंजन के रिस्पॉन्स हैं हाई एल्टीट्यूड एरियाज़ में वो काफ़ी ज़्यादा डिलेड होते हैं। तो इन सभी चीज़ों के कारण की वजह से यहाँ पर फ्लाइट ऑपरेशंस की बात करिए, टेक ऑफ की बात करिए, लैंडिंग की बात करिए, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो पायलट्स हैं उनको काफ़ी सारे एक्सटेंसिव ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, स्किल्स अक्वायर करने पड़ते हैं, ताकि वो इन सारे माउंटेनियस रीजन में आ, आ, जो एयरक्राफ्ट हैं उसको अच्छे से ऑपरेट कर सकें। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था regarding Indian air force gets night flying capability at Leh, यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप मेरे इकोनॉमी के कोर्स या फिर बाकी कोर्सेज परचेज करना चाहते हैं तो आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.